नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार की आवाज। इस वक्त की बड़ी खबर रोहतास जिले के नासरीगंज से आ रही है। PM नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत के सपने को साकार कर रहे हैं रोहतास जिला के नोखा की रहने वाले एक दिव्यांग दंपति। कल तक दोनों पैर से दिव्यांग आरती देवी मोहल्ले की लड़कियों को सिलाई कटाई सिखाती थी। वही उसका दोनों हाथ से दिव्यांग पति नरेश पटेल उसके काम में मदद करता था। लेकिन लॉकडाउन के कारण सिलाई कटाई सिखाने का भी काम बंद हो गया। लगभग एक महीना ये दोनों दिव्यांग दंपत्ति किसी तरह गुजारा किया, लेकिन जब देखा कि आर्थिक स्थिति चरमरा रही है तो अपने ही सिलाई सेंटर में कपड़े का मास्क बनाने का काम शुरू किया। पहले तो 50 से 100 मास्क तैयार कर आसपास के मोहल्लों के दुकान में बेचना शुरू की, लेकिन जब धीरे धीरे मांग बढ़ने लगी तो नोखा बाजार के ही 8 से 10 लड़कियों को इसने मास्क बनाने के काम पर रख लिया। आज स्थिति ये है कि आरती के सेंटर में 8 लड़कियां दिन भर मास्क बनाने में लगी हैं। ये लोग प्रतिदिन 300 रुपए से अधिक की कमाई अपने गांव में ही कर रहे हैं। लॉकडाउन में आई चुनौतियों को इन लोगों ने अवसर में बदल दिया है। आज दोनों पैर से दिव्यांग आरती तथा दोनों हाथ से दिव्यांग नरेश मास्क बनाकर बेचने का रोजगार शुरू कर चुके हैं तथा प्रतिदिन 600 से 800 रुपए तक की कमाई कर रहे हैं। हाथ और पांव से दिव्यांग इन पति पत्नी ने एक मिसाल पेश किया है। इतना ही नहीं, गांव की 8 लड़कियों को ये लोग रोजगार भी उपलब्ध करा रहे हैं। ऐसे में इस दिव्यांग दंपत्ति ने आत्मनिर्भरता की एक मिसाल पेश की है। रोहतास से जिला ब्यूरो चीफ हरिओम चौबे के साथ धर्मेंद्र कुमार सिंह की रिपोर्ट।
थे। दीदी बोली कि लॉकडाउन में तू लोग बैठी है तो आ करके हमारे काम में आप तू लोग हेल्प कर दो। लॉकडाउन के चलते हम लोग मास्क बनाने हम लोग।
ये मास्क हम लोग इसलिए बना रहे हैं कि जितने भी बाहर से भाई बहन और प्रवासी आ रहे हैं उन लोग सुरक्षित रह सके और उन लोगों में बच सके। लोग 1 से 2 घंटा मास्क बनाने में समय लेते हैं। हम लोगों को मास्क बनाने में अच्छा लगा तो हम लोग समाज के लिए सेवा का।
करना चाहते।
घर में बैठे बैठे दीदी ने बोले कि मास्क बनाना है, तो मास्क बनाकर हम लोग 2-3 घंटा समय दिए और इसका मास्क मतलब बाज़ार में बिकने लगा, तो हम लोग को बहुत अच्छा लगा इस।